दोस्तों बजट जारी हो चुका है देश की वितमद्रे निमला सीतरमन ने इस बार सदन में अंग्रेजी में भासन देते हुए बजट जारी किया ऐसे में आईए में आपको लाइन टू लाइन वाइस सारी बड़ी गोसना हैं बजट से समधित लगबग 20 से 25 ऐसे बड़े अनाउसमेंट निकल कर आ रहे हैं जो आम आदमे को जरूर जानना चाहिए महिलाओं से लेकर बड़े बुजर्गों तक और किशान भायलोगों से लेकर सरकारी करमचारियों तक पीम आवास योजना बेंक खाता वालूं के लिए पेन कार्ट से समधित कई सारे बड़े अनाउसमेंट हुए हैं बजट में एक एकर के फड़ाबट से जानते हैं तो आईए दोस्तूं सुरू से सुरू करते हैं देश की वित्मदरी निर्मला सितरमन दे भारती अर्थयोस्ता यानिकी एकोनोमी से बजट की सुरूआत की और कहा की भारत की अर्थयोस्ता सही रास्टे पर चल रही हैं और उज्वल भविश्य की ओर आगे बढ़ रही हैं मोदी सरकार ने 9 सालों में जीवन की 72 गुणवत्ता को सुनिशित किया हैं दुनिया ने भारत को एक चमकती सितारे के रूप में मान्यता दी हैं बजट की सबसे पहली गोसना रही पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए मिशन मोड पर काम किया जाएगा ताकि देश में चे और निवेश, चोता क्षमता का विस्तार, पांचवा हरी त्विकास, चटा युवा सक्ती और सात्वा वित्य क्षेतरे, ये साथ प्रमुक पिलर बताये हैं सीतारमन ने बजट के हैं, साथ ही वित्तमंत्री ने कहा कि पर्यटन में एपार संभावना हैं, मिशन मोड पर पजेटन को बढ़ावा दिया जाएगा, अगले एक साल के अंतर गते, अच्छा किसान भाई लोगों के लिए सबसे बड़ा फेशला क्रेशी रिंड लक्षे को बढ़ा कर 20 लाक रुबे किया जाएगा, पसु पालन डेरी और मत्से पालन पर ध्यान देने के साथ, क्रेशी रिंड लक्षे को बढ़ा कर 20 करोड रुबे किया जाएगा, इस समन्द में भारती बाजरा अनुसंदान संस्तान को उतकरिश्टिता के अंदर के रूप में समर्थन भी दिया जाएगा, वह अगले बड़ी गोसना रही कि पीम वीश्व कर्म कोसल सम्मान के तहत, परम परा अगत कारिकरों और सिल्पकारों के लिए भी सहायता पेकेज का प्लान रखा सरकार ने, इसके अलावा 157 नए नर्सिंग को लेज स्थापित किया जाएंगे हमारे देश में मेडिकल एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए, अगले तीन सालों में इस योजना को लागू करने के लिए 15-4 करोड रुपे उफलब्द कराएंगे, पी-म आवास योजना का बजट 66 परतीशत बढ़ा दिया गया है, रेलवे को लगबग 30,000 करोड का बजट मिला है इस साल, पी-म आवास योजना के लिए परीव यई 66 परतीशत बढ़ा कर 89,000 करोड रुपे किया जा साल में लगबग 30,000,000,000 आदिवाशी चात्रों को शिक्षित करने का लक्ष रखा है एकलवे मोडल आवाशी विद्ध्यालियों के माद्यम से और इसके लिए 38,806 कों की भरती की जाएगी, कुछ और वित्तमंत्री की बड़ी गोसना है देखिया, बच्चों और 157 मेडिकल कोलेजों के साथ-साथ, कोलेकेशन में भी 157 नए नर्सिंग कोलेज थाफित किया जाएंगे, पिया मावास योजना के खर्च को 6% बढ़ा दिया, मैंने आपको बताया, और देश में 50 नए एरपोर्ट भी बनाए जाएंगे, इसके अलावा सभी सहरूं और 157 में सेप्टिक टेंक और सीवरों की सफाई 100% मशीनरी के जरिये होगी है, क्योंकि अक्सर सेप्टिक टेंक की सफाई करते दोरान कर्मचारियों के मजदूरों की जान चली जाती है, तो अब इसमें पर्मानेट मशीनरी का इस्तेमाल होगा, मैन होल से मसीन होल मोड में ट् केंटर ओफ एक्सिलेंस खोले जाएंगे जिससे की देश में आर्टीफीचल इंटेशन्स एडवांस टेक्नोलोजियों की स्टेडी कर पाएं बच्चे-बच्ची देश के युगा अचा साथ ही मुक्त खाद्यान योजना को सरकार ने एक साल तक के लिए अल्रेडी बढ़ा हो सकें इसके लावर राज्जी सरकारों को दिये जाने वाले 50 साल का ब्याज मुक्तरी ने एक साल तक के लिए बढ़ा दिया हैं साथी पेन कार्ड को लेकर सबसे बड़ी गोस्टना की गई है पेन कार्ड को रास्ट्रिय पहचान पत्रे यानि कि नेशनल आइडेंटिटी क काड के रूप में जाना जाएगा पेन कार्ड को इतने दिन सिर्फ पेन कार्ड टेक्स वरने के लिए काम में आता था था लेकिन आप पेन कार्ड आधार कार्ड से नेशतrant के कर sleeping है और 100 Three से लागू हो संसोधित राज कोसी गाटा सकल गरेल उत्पाद का 6.4 प्रतिशत हैं जिसे फाइनेंसियल एर 2024 में इस गाटे का लक्षी GDP का 5.9 प्रतिशत तक लाने का रखा गया हैं। बजच में महिलाओं के लिए बचत योजना का एलान किया हैं और बुज़ुर्गों को भी बड़ी रहत दी गई हैं। योजना बगर अलग योजना हैं बच्चियों के लिए अलग हैं। उस तरह से महिलाओं के लिए अलग होगी। इस जमापर टेक्स में भी चूट मिलेगी और 7.5 प्रतिशत तक का रीटेन भी मिलेगा। वस्तों पर बुनियादी सीमा सुल्क दरू की संख्या को 21 प्रतिशत से गटा कर 13 प्रतिशत करने का प्रस्ताव करती हूं। और इसके परिणाम स्वरूप। खिलोने, साइकिल, ओटो, मुबाइल, साइट, कुछ वस्तों पर मूल, सीमा सुल्क, उपकर और अधिभार के अंदर मामूली बदला हुई है। इन पर कस्टम ड्यूटी गटाए गई यानि कि ये चीज़ें सस्ती होगी, हालांकि सिग्रेट पर कस्टम ड्यूटी बढ़ाए गई है, इसका मतलब सिग्रेट, तमबाकू, उत्पाद वगरा ये चीज़ें महंगी होगी। नहीं देना होगा, ये भारत के लिए एतियासी के एलान रहा है, इंकम टेक्स में स्लेब को लेगर, और नई कर व्यवस्ता में टोटल टेक्स स्लेब को भी 6 से कम करके 5 कर दिया, कर चूट की सीमा को 3 लाक रुपे कर दिया। इंकम टेक्स स्लेब को 3 लाक रुपे कर दिया, 3 लाक रुपे से नीचे तो बिल्कुल भी टेक्स नहीं देना पड़ेगा, और उसके बाद नई कर व्यवस्ता के दाथ 7 लाक रुपे तक सालाना कमाई तक भी आपको 0 टेक्स ही देना पड़ेगा। अब नए टेक्स स्लेब किस तरह से होंगे देख सकते हैं। पर कस्टम ड्यूटी बगरा में कटोती की गई हैं, मोबाईल और टीवी के दाम सस्ते होंगे, अच्छा इसके लाओ दोस्तों यूआओं के लिए भी बजट में बड़ी गोस्तना की गई है, अलग अलग राज्यू में 30 स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर स्थापित कि बड़े बजट के हाइलाइट्स और पॉइंट्स हैं, मैं आपको इसी चैनल DLS News के उपर एक पार्ट टू वीडियो में बता दूगा, क्योंकि अभी ये बहुत जादा लंबा हो जाएगा वीडियो, वेसे तो इसमें लगबग सारे 90% कवर हो गये हैं, लेकिन इसके अलाओ बजट में जैसे क्या सस्ता हुआ, क्या महगा हुआ, महिलाओं के लिए पर्टिकुलर क्या गोस्ना, यूआओं के लिए क्या गोस्ना, बुज़ुर्गूं के लिए क्या गोस्ना, इनके अलग-अलग सेपरेट छोटे-छोट वीडियो में आपको बता दूँगा DLS News के अंदे मात्राम